एक चिकित्सक को भगवान के बराबर का दर्जा दिया गया है, लेकिन सही मायने में चिकित्सक वही है जिसके पास संवेदना हो, जिसकी मुस्कुराहट मरीज की आधी बीमारी उपचार से पहले ही दूर कर दे। कोरोना काल में अनगिनत चिकित्सकों ने कुछ इसी प्रकार से अपनी भूमिका समर्पण भाव के साथ निभाई है। यदि बात hisar की करें तो जिंदल हॉस्पिटल में पिछले कई वर्षों से मरीजों की सेवा कर रही Dr.Madhuri Mehta अपने मरीजों के मुरझाए हुए चेहरों पर मुस्कान का कारण बनी हैं। Dr.Madhuri Mehta से उपचार करवाने वाले इन मरीजों से सुनिए किस प्रकार से डॉक्टर मेहता ने उन्हें नवजीवन प्रदान किया है।
मेरे गले में दिक्कत थी, जो कर बोलना है नी, बोलने वाली कोड में वो फुंसी सी हो गई थी, उसका ऑपरेशन कराया है। ये मैं बहुत सही हूँ, बहुत ठीक हूँ।
कैसा आपका अनुभव रहा? डॉक्टर कैसी हैं? उनके जी।
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, बोलने में भी और ट्रीटमेंट में भी बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी रही। वहाँ मैंने तीन डॉक्टर के दिखा लिया था, मतलब बदल बदल के मेरा मतलब आराम नहीं मिला। फिर उरा आके न वो करया एक्सरा, उस तो पता चला मेरे यह बीमारी है। यहाँ आके फिर ऑपरेशन करवाया नहीं मैंने, बहुत मतलब ये मैं सही बोलूँ हूँ, नहीं तो गला बिल्कुल बैठ गया था, बोला नहीं जा रहा था। ये मैं सही बोलूँ।
Dear Madhuri ma'am, very good evening. I would like to take this opportunity on behalf of my entire family to thank you for your unconditional support and best of the treatment during my difficult time when I was suffering from black fungus. I have no doubt in accepting that you are one of the best doctor and human being I have ever met. You have always been positive and encouraged me that everything will be fine. I can also vouch that your entire team has been working very hard day and night to ensure that your patients get best of the treatment. Your dedication towards the patients during this pandemic is incredible and must have saved many lives. One of the very senior retired HOD of AIIMS appreciated your work when he saw my discharge summary. I would like to once again thank you from the bottom of my heart.
माधुरी डॉक्टर है, बहुत अच्छी डॉक्टर हैं। एक महीने पहले आया था, एक महीने की दवाई दवाई दी थी। निन्यानवे परसेंट, हंड्रेड परसेंट आराम है। फिर भी एक बार थोड़ी प्रॉब्लम्स लगी क्योंकि इन्हें बोला था एक महीने के बाद चेकअप कराना, वो चेकअप कराने आया था। वो हंड्रेड रिजल्ट बहुत बढ़िया अच्छा मिला, सौ का सौ परसेंट रिजल्ट अच्छा मिला है।
मुझे Black Fungus था जी।
हम्म।
मुझे डॉक्टर की वजह से माधुरी मेहता से, से मुझे नया जीवन दान मिला है जी।
जी।
उससे मेहनत और कोशिश से करी उसने जी मेरे, उसकी वजह से मैं बचने के लिए बचने की कोई उम्मीद नहीं थी जी।
हम्म। हम्म।
ज़्यादा सीरियस थी मैं उस टाइम पर जी।
बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने आपका ट्रीटमेंट
मैं माधुरी मेहता की आभारी हूँ जी, उसकी मेहनत से कोशिश से बची हूँ जी।
किस प्रकार से आप सेटिस्फाइड?
Dr.Madhuri Mehta को दिखाया और बहुत अच्छा अब आराम है। मेरे नज़ले की प्रॉब्लम थी
हम्म। कितने समय से थी आपको दिक्कत?
दो तीन साल से। अब अब ठीक हूँ मैं बिल्कुल।
तो अभी हम्म, क्या कहना चाहेंगे Dr.Madhuri Mehta जी के लिए?
हाँ, डॉक्टर बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छी तरह ट्रीट करते हैं। उनके मेडिसिन्स भी बहुत अच्छी होती हैं।
तो देखा आपने किस प्रकार इन मरीजों के चेहरों पर छाई मायूसी को Dr.Madhuri Mehta ने उम्मीदों से भर दिया है। कोरोना के इसी दौर में चिकित्सकों के बीच जो सबसे बड़ी चुनौती बनकर सामने आया, उसे अब तो सभी जानने लगे हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं Black Fungus की। Black Fungus के प्रमुख कारण क्या रहे और इसके उपचार में चिकित्सकों को किस प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ा, एक छोटे से अंतराल के बाद हम करेंगे चर्चा नाक कान गला रोग विशेषज्ञ Dr.Madhuri Mehta से। नमस्कार, मैं विवेक कुमार, आप देख रहे हैं the nation times. The nation times की टीम आज ये जानने की कोशिश करेगी कि आखिर Black Fungus जो बड़ी परेशानी बना रहा इस कोरोना के दौर में, उसके प्रमुख कारण क्या रहे और ये डिजीज आखिर इस दौर में इतनी तेजी से क्यों बढ़ी, ये तमाम पहलू होंगे आज बातचीत का विषय बनेंगे और इस पर चर्चा भी हम करेंगे। आज हमारे बीच Dr.Madhuri Mehta मौजूद हैं, जो बहुत लंबा एक्सपीरियंस है इनको, नाक कान गला रोग विशेषज्ञ हैं, बड़े लंबे अरसे से जिंदल हॉस्पिटल में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you very much ji, thank you very much.
सबसे पहले हमारे तमाम दर्शकों को आप बताएं कि आखिर Black Fungus क्या है और किस प्रकार से ये एकदम से जो है लोगों के सामने आया।
Black Fungus असल में इसका नाम है Mucormycosis और ये फंगस हैं जिनसे जो शरीर पे अटैक करके बीमारी करते हैं। ये एक्चुअली Black Fungus नहीं होते, इनका कलर ब्लैक नहीं होता।
हम्म।
ये जब शरीर पे अटैक करते हैं और उसके बाद जो टिश्यू जो नेक्रोसिस होता है वहाँ पे, उसको डिजीज़ वाला टिश्यू होके जब नेक्रोसिस होता है तो वो काले रंग का हो जाता है।
जी।
तो इसलिए इसको Black Fungus कहा जाता है, क्योंकि जो उसका प्रेजेंटेशन है, मरीज़ देर से अगर आए तो काले रंग का उसका स्किन और अंदर तालू सब हो जाता है, तो इसलिए उसका नाम Black Fungus पड़ा है।
हम्म। जी।
और ये फंगस नाम की बीमारी इंसान के शरीर से सदियों से जुड़ी हुई है।
हम्म।
हमारे आसपास ये है फंगस ग्रो करता है सॉइल में, डिकेइंग वेजिटेबल में, हवा में, सांस में, हर तरफ है, जैसे वायरस और बैक्टीरिया हैं।
जी।
लेकिन एक हेल्दी इंसान को ये तंग नहीं करेंगे। ये शरीर पे आक्रमण तभी करते हैं जब शरीर की उसकी फाइटिंग कैपेसिटी कम है, इम्यूनिटी कमज़ोर है।
हम्म।
तो Black Fungus और कोविड ने ये बता दिया है कि हेल्थ एक देश की, एक इंसान की प्रोग्रेस के लिए कितना ज़रूरी है।
हम्म।
आपकी सारी इकोनॉमी एक तरफ, आपका सारा फाइनेंस एक तरफ, आपका सारा जो आप उस पर लगाते हैं अपन देश की रक्षा के लिए उस पर, वो सब एक तरफ है और health of its citizens is very important और वही जो कमज़ोर है वो इसके घेरे में आ गया Black Fungus के।
जी। hmm. जी। अ, हम ये जानना चाहेंगे, तमाम दर्शकों को आप बताएं कि शुरुआती दौर की इसकी पहचान क्या हो सकती है कि अ, किसी व्यक्ति को महसूस हो कि हाँ, उसको ये संभावनाएं हैं।
Black Fungus यूजुअली अब क्योंकि कोविड के साथ आया है तो लोगों का ध्यान इस पे ज़्यादा गया है। हम पहले भी इसको ट्रीट करते थे, जब कोविड नहीं था तो साल में तीन चार मरीज़ आते थे, लेकिन इस बार सेकेंड वेव ऑफ कोविड में लगभग जब ये आने शुरू हुए तो एक दिन में मेरे सेंटर में दस से पंद्रह मरीज़ सीधे चले आ रहे हैं सेकेंड थर्ड फोर्थ स्टेज में पहुंचकर।
जी। हम्म। जी।
एक काफ़ी डरावना समय था, जैसे कोविड ने डराया ऐसे ही इसने डराया और तभी लोग अवेयर हुए कि ये बीमारी क्या है।
हम्म, हम्म।
बेसिकली बताया ये जाता रहा है कि भाई मरीज़ की इम्यूनिटी कम है, हमने स्टेरॉइड्स ज़्यादा दे दिए कोविड ठीक करने के लिए, या नलकियों में जो जिससे ऑक्सीजन दी जाती है उसके थ्रू इन्फेक्शन हो गया, बहुत सारी चीज़ों का आया।
हम्म।
तो क्योंकि हम हर रोज़ इनके साथ जूझते हैं, इन मरीज़ों के साथ हम पढ़ते हैं लिटरेचर, क्या पब्लिकेशंस हो रहा है, क्या ऑल ओवर वर्ल्ड इस पे रिसर्चेज हो रही हैं, तो अगर हम बहुत ज़्यादा उस पर ना जाकर अगर पॉइंट वाइज बताऊं तो पाँच छः ऐसे कारण उभर के आए हैं जिनकी वजह से म्यूकर का बढ़ना एक्सप्लेन होता है।
जी। हम्म। जी।
पहला ये है कि मरीज़ लगभग जितने भी मरीज़ म्यूकर के आए हैं इन दिनों में, सभी को डिटेक्टेड या अनडिटेक्टेड डायबिटीज़ रहा है, यानी शुगर की बीमारी।
हम्म। जी।
दूसरा, कहीं ना कहीं उनको कोविड का इन्फेक्शन हुआ है।
हम्म।
ये कोविड के शुरू के जब कोविड एक्टिव होता है तो उन दिनों में नहीं पाया जाता, जब कोविड का ख़त्म होता है लगभग समझो इन्फेक्शन होने के दस पंद्रह दिन से लेके बीस पच्चीस तीस दिन तक के बाद में ये देखा जाता है।
जी।
जब कोविड की ट्रीटमेंट हो चुकी है तो कोविड और शुगर तो कॉमन फैक्टर्स हैं ही।
हम्म।
तीसरा फैक्टर देखा गया कि ऑक्सीजन की नलकियाँ वो साफ़ हो रही हैं कि नहीं, रिपीट हो रहा है, उसको क्लीन किया जा रहा है कि नहीं, ऑक्सीजन की सप्लाई इंडस्ट्रियल तो नहीं है जो एकदम उस मेडिकल यूज़ के लायक है कि नहीं है, और फिर दवाइयाँ दी जानी, कोविड इतनी भयानक स्पीड से आया इस बार कि उसको कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर्स ने एक बार खुल के दवाइयाँ दी ताकि जान बचा सकें।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें स्टेरॉइड्स और एंटीकोगुलेंट्स आते हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट्स आते हैं, तीन ड्रग्स हैं जो यूज़ की जाती है जब कोविड माइल्ड से मॉडरेट या सिवियर डिग्री में चला जाता है, क्योंकि उस वक्त ज़रूरत भी होती है मरीज़ की, अगर उसकी जान बचानी है तो हमें ये देना पड़ता है।
जी। हम्म। जी।
और उनमें से जो डायबिटिक्स हैं तो कुल ये सिचुएशन म्यूकर के लिए बहुत पॉजिटिव हो जाती है।
हम्म।
बट मेरे पास बहुत ऐसे मरीज़ आए, आप मानेंगे नहीं, 40 टू 45% मरीज़ ऐसे थे जो म्यूकर था लेकिन वो कभी अस्पताल नहीं आए थे, और उनमें से कईयों को पता भी नहीं था उनको शुगर है।
हम्म।
वो तो हमने यहाँ टेस्ट करवाया तब वो पता चल सका। वो H B A one C एक टेस्ट है जिसमें पिछले तीन महीने का पता चल जाता है, तो उससे अंदाज़ा हो जाता है कि पेशेंट को शुगर है कि नहीं।
जी। हम्म।
सो शुगर डिटेक्ट हो पाया और कहीं ना कहीं कोविड की इन्फेक्शन हुई थी। तो क्या है कि जब वायरस है ना, वो शरीर जो एक थियरी सबसे ज़्यादा इन पे सही फिट बैठ रही कि जो वायरस है वो शरीर में जाके शरीर का आयरन इस्तेमाल कर लेता है अपनी मल्टीप्लाई करने के लिए, और जब वो उसका वो जब मर जाता है, उसकी साइकिल पूरी हो जाती है बॉडी में, तो वो अपना आयरन रिलीज करता है, वो एक्सेसिव आयरन हो जाता है उधर, उधर से डायबिटीज़ है, एसिडोसिस होकर, तो ये म्यूकर के लिए आयरन, आयरन म्यूकर पे ग्रो करता है, तो मल्टीप्लाई होने से Mucormycosis होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ऐसा रिसर्चेस प्रूव कर रही हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। अ, मौजूदा समय में मैम अ, किस प्रकार की स्थिति आप देख पा रही हैं? अभी हालात किस प्रकार से हैं कोरोना अ, के दौर में अ, Black Fungus को लेकर?
कोरोना के दौर में दौर में ये इम्पॉर्टेंट बात है जो हमें रखनी है कि उसको ट्रीट करते हुए हम एक मिनट के लिए भी भूल ना जाएं कि इससे रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस को भी ध्यान में रखते हुए कोरोना कोविड को ट्रीट करना पड़ेगा।
हम्म। जी।
अब इसने प्रूव कर दिया कि जैसे ही हम ओवर यूजेज ऑफ मेडिसिन, क्योंकि धीरे धीरे डेवलप हो रही है, कोरोना की ट्रीटमेंट सबको नहीं आती थी, लोग सीख रहे हैं, कई बहुत अच्छा कर रहे हैं, कईयों ने थोड़ा इधर से लिया इधर से लिया, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। पूरे देश में एक सिंगल जो कि अब आईसीएमआर ने रिलीज कर दिया है, treatment for Covid, treatment for fungus, उसके ऊपर पूरे प्रोटोकॉल्स बन गए हैं। ऑल ओवर india हर डॉक्टर को उसी प्रोटोकॉल पे ट्रीट करना चाहिए, तो हमको मिनिमम कॉम्प्लिकेशंस मिलेंगी।
जी।
और जैसे कोविड का ग्राफ बढ़ा और नीचे आया, उसके पीछे पीछे उसके 15-20 दिन बाद म्यूकर का ग्राफ बढ़ा और नीचे आया, तो अब म्यूकर बहुत कम है।
हम्म। जी।
सिर्फ वही आ रहे हैं जो बड़े-बड़े, जैसे कि कई सेंटर्स में वो नहीं पूरा ट्रीट कर पाए या रिवीजन केस करना पड़ रहा है या बढ़ गया है, पूरा तरह इलाज नहीं हुआ, तो वो पुराने किए हुए जो कहीं और के हैं ना, वो अब हम कर रहे हैं।
हम्म।
वो वाले जो ओरिजिनल आ रहे थे कोविड के बाद के, वो अब के लिए लगभग ना के बराबर है।
जी। Black Fungus में अलग-अलग वैरायटीज सुनने को मिली, अ, येलो फंगस वगैरह, वो क्या था वो?
हाँ जी, हाँ हाँ हाँ। वो क्या हुआ कि जस्ट एक मेरे को ऐसा लगता है कि जब एक चल रहा होता है तो उसकी नकल दूसरी तीसरी कितनी भी बनाए जाओ, फिर हम डराने पे आ जाए ना ह्यूमन रेस को, तो डराने में बहुत कुछ कर सकते हैं।
हम्म। जी।
तो Black Fungus तो था और काफ़ी डरावना था।
हम्म।
मैं अभी आपको बताऊंगी आगे वो क्या-क्या कर सकता है।
हम्म।
फिर सुना कि वाइट फंगस आ गया। अभी हमने देखा वाइट फंगस ये कलर्स क्या है, तो जाना कि जो Black Fungus है वो तो काला, वो जो टिश्यू को जो, अ, वो करता है वो ब्लैक कर देता है और यूजुअली नोज और लंग्स में जाता है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
वाइट फंगस हमें यही समझ में आया कि ये, ये Mucormycosis है, वो कैंडिडाइसिस है, एक अलग वैरायटी है।
जी। हम्म।
और कैंडिडाइसिस यूजुअली मुंह में छाले होना, मुंह में फंगस हो जाना, नाखूनों पे होना, स्किन में होना, इसको कैंडिडाइसिस बोलते हैं।
हम्म।
लेकिन जब वो उसका दूसरा कैंडिडा एल्बिकन्स से होता है, अगर किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से कैंडिडा के हो जाए तो वो, अ, अ, पेट की आंतों में, लंग्स में, ब्रेन में कहीं भी जाता है तो कैंडिडीमिया हो जाता है, which is a very serious disease.
हम्म। जी।
और वो क्योंकि टिश्यू वहाँ वाइट होता है तो उसको उन्होंने वाइट फंगस कह दिया।
हम्म।
और येलो फंगस सुनने में ऐसा है, येलो फंगस वो क्या है? अरे भाई जब और ज़्यादा टिश्यू खराब हुआ, पस निकल के आने लगी, येलोइश पस, उसको येलो फंगस कह दिया।
हम्म। जी।
So it was just a description of fungus itself, it is not a separate disease. आप उसको रंग दिए जाओ, ऑर्गेनिज्म जरा सा फर्क हो सकता है, बट ओवरऑल कोई येलो वाइट में कोई फर्क नहीं है।
हम्म।
और वाइट में भी उन्होंने कैंडिडाइसिस जो कि जिसके लिए स्लाइटली थोड़ी डिफरेंट ट्रीटमेंट है, Mucormycosis के लिए स्लाइटली थोड़ी डिफरेंट है, बस इतना सा फर्क है।
जी। हम्म। जी।
इन्फेक्शन वो भी फंगस है, ये भी फंगस है।
जी, तो मेडिसिन से ही ट्रीट हो रहा है या सर्जरी की आवश्यकता कब तक हुई?
नहीं, वो बता देती हूँ कि पहले तो शरीर में होता है, मरीज को पता नहीं चलता है शुरू।
जी।
अब तो जैसे पता चला तो जिसको नहीं भी है वो भी डर के मारे आ रहा है, जी देखना आंख में लाली हो रही है, फंगस तो नहीं हो गया, Black Fungus, अरे मेरे गाल में हो रहा है।
हाँ। जी, जी, जी।
मेरे खुद के कलीग्स वो बोल रहे हैं देखो जरा मेरे नाक में दर्द हुआ है, Black Fungus तो नहीं होगा।
हम्म, हम्म।
इतना ज़्यादा डरा दिया इसने, आम जनता इससे बहुत ज़्यादा डर गई।
जी, जी।
इतना डरने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
जैसा कि हम और बीमारियों से डरते हैं, हमें इसके लिए भी अवेयर रहना चाहिए।
हम्म।
We should know कि हम किस स्टेज में से गुजर रहे हैं, हमारे घर में किसी बड़े को, किसी बीमार को ऐसा तो नहीं हो रहा।
हम्म।
अवेयर रहना है, डरना बिल्कुल भी नहीं है।
जी।
इसमें क्या होता है, इसकी चार स्टेजेस हैं, अ, वो आई हैं स्टेजिंग क्लासिफिकेशन होती है, उसमें से एक ही चार स्टेजिंग है।
हम्म।
पहली, ये घुसता नाक से ही है, नाक से घुसेगा और उसके डिफरेंट रूट्स लेगा।
जी। हम्म।
अगर वो माइल्ड फॉर्म में हुआ है तो नाक की चमड़ी को करेगा बस, ये स्टेज वन कहते हैं।
जी।
स्टेज टू में होता है जब ये साइनसेस हैं हमारे, जिनके बारे में हम अक्सर बात करते हैं, तो साइनसेस को इन्फेक्ट करेगा तो ये स्टेज सेकंड में चला जाएगा।
हम्म, हम्म।
तीसरी स्टेज होती है जब वहां से या तो आंख को असर करे, नहीं तो तालू को, तालू का काला पड़ जाना, आंख के आसपास नीला हो जाना, काला हो जाना, ये उसका रिप्रेजेंटेशन है, ये ग्रेड थ्री है।
हम्म। हम्म। जी।
स्टेज फोर है जब इसको क्रॉस करके सीधे से कोई, और ज़रूरी नहीं है कि हर मरीज़ एक दो तीन स्टेजेस में से गुजरे, जो बहुत से क्या सीधे चार स्टेज पे, कई मरीज़ हमारे पास आए सीधे चार स्टेज पे, उनको बचाना बहुत मुश्किल था क्योंकि वो ब्रेन में पहुंच चुके, ब्रेन को जाने वाली इंपॉर्टेंट नसें हैं उनको ब्लॉक कर चुके, ब्रेन में इन्फार्क्ट हो रहे हैं, हेमरेज हो रहे हैं, जब तक वो आ रहे हैं तो वो ऑलरेडी बचाने लायक बचे ही नहीं स्टेज फोर में।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो दवाइयाँ और सर्जरी, सर्जरी कोई ऐसा इंट्रिकेट ऐसा नहीं है कि सर्जरी में हम क्या कर रहे हैं, हम बेसिकली सर्जरी से जो अंदर डेड टिश्यू और वो जो फंगस असर कर रहा है उस सारे को निकाल देते हैं।
हम्म।
इसको कहते हैं कि हमने डीबल्किंग कर दिया, डीलोडिंग कर दिया, हाँ।
जी। हम्म।
और उसके साथ साथ हम एंटी फंगल चलाते हैं जिससे कि और बढ़े ना आगे।
हम्म।
इधर से हम उसकी मार कर रहे हैं, इधर से हम डेड टिश्यू जिसके थ्रू वो ग्रो कर रहा है, डेड टिश्यू इसलिए भी निकालना होता है कि एंटी फंगल और बाकी की दवाइयाँ ब्लड रूट से जाती हैं, अगर यहाँ डेड टिश्यू पड़ा होगा तो वो वहां तक पहुंचेंगी नहीं दवाइयाँ।
जी। हम्म। हम्म।
To make the drug available at the right place, तो हम उसको सर्जरी करते हैं।
ji.
अब नाक के पहली स्टेज में तो उतनी ही करेंगे, दूसरी स्टेज में है तो साइनसिस क्लियर करेंगे, लेकिन अगर तीसरी स्टेज में आ गया तो हमें लोगों की आंख निकालनी पड़ी, हमारे देखते देखते उनकी नज़र चली गई, रोशनी चली गई, आंख में फंगस फैल गया, बहुत स्पीड से होता है ये।
हम्म। जी। हम्म।
और फिर तालू में हो गया, पूरे के पूरे तालू मैक्सिलेक्टमी करना पड़ा। इतना तो मैंने पूरी अपनी टेन्योर में नहीं किया जितना मैंने इतने इन दिनों में कर लिया।
हम्म। जी, जी।
और फिर ब्रेन में गया तो, तो बहुत ही मुश्किल हो गया। तो जितनी बीमारी फैली है उतनी ही एक्सेंट्रेशन होगा।
हम्म।
एक्सेंट्रेशन, डीबल्किंग, डीलोडिंग कुछ भी कह लो, वो सारा टिश्यू निकालना होगा।
जी।
हमें उस टिश्यू के बियॉन्ड जाना होगा। नौ जब तक ये सर्जरी करते हैं, जब तक नॉर्मल ब्लीडिंग ना स्टार्ट हो जाए, which means कि अब नॉर्मल टिश्यू आ गया, और उसके बाद एंटी फंगल दिए जाते हैं।
जी। हम्म।
एंटी फंगल की कहानी अलग है।
जी।
जैसे देश तैयार नहीं था रेमडेसिविर या वो दवाइयाँ थोड़ी सी होती थी।
हम्म। हम्म।
अब क्या होता है कि एक घर में दस लोग रहते हैं, दस लोग के लिए हम दस बाथरूम तो नहीं बनाते, घर में टॉयलेट एक या दो होते हैं, लेकिन अगर दसों को दसों को एक साथ डायरिया हो जाए तो शॉर्टेज हो जाएगी ना।
जी। हम्म। हम्म।
तो इसमें कोई ऐसा नहीं कह सकते कि हमने, हमारे देश ने तैयार नहीं किया, कुछ नहीं।
जी।
ये बीमारी जितनी थी उतना ठीक था ना, उसके हिसाब से चल रहा था।
बिल्कुल।
अचानक से हुआ, अचानक से एम्फोटेरिसिन जो पड़े पड़े सालों साल चली जाती थी ऐसे ही, उसकी थोड़ हो गई।
हम्म। हम्म।
अब अचानक क्या होता है जब ऐसे आपदा, इसी को तो बोलते हैं कि, और उस वक्त हमारा सबसे अच्छा आपदा में जो बेस्ट कर ले वही तो हुनरवान है, वही तो हुनरवान है।
जी। हम्म। जी।
हम ये नहीं कहते रह सकते कि ये क्यों हुआ, ओके हमें पता चलना चाहिए, लेकिन एक भी दिन एक भी पल गंवाए बिना जो रिसोर्सेज है उनको इकट्ठा करो और जितने लोगों को बचा सको वही हमारी अचीवमेंट है।
हम्म। बिल्कुल। अ, तमाम जो दर्शक देख पा रहे हैं, देखिए बहुत से लोग भयभीत भी हैं इस बीमारी को लेकर के। अ, कैसे आप अ, उन्हें जो है अ, मैसेज देना चाहेंगी ताकि ठीक है वो समय पर डॉक्टर के पास पहुंचें, लेकिन घबराएं नहीं?
अच्छा ठीक है, मैं बताती हूँ।
पहली बात है मास्क और दो गज की दूरी ज़रूरी।
जी। हम्म।
कोविड की थर्ड वेव आएगी कि नहीं आएगी, जब तक हमारा देश पूरी तरह से कोविड से मुक्त न हो जाए, हमें मास्क ऑन रखना चाहिए।
जी। हम्म।
ये हमारी और दूसरों की सेफ्टी के लिए, क्योंकि जैसे ही हम ये उतारते हैं तो वो आ, मास्क वगैरह तो उसका अटैक फिर आ जाता है।
जी
ये सबसे पहली बात है।
हम्म।
अगर हम ऐसा कर पाते हैं तो हमने हंड्रेड परसेंट बीमारी को अपने से दूर कर दिया। दूसरा, अगर आपको कोविड हो गया है, आप सही इंस्टीट्यूट में जाएं जहां इसका इलाज होता है।
हम्म।
आनन फानन में किसी पे भी जो हो सकता है किसी को नहीं भी आ रहा, वो क्या दवाई दे रहा है क्या नहीं, अभी तो ये भी नहीं समझ में आ रहा।
जी।
सही डॉक्टर पे जाएं, आप अवेयर होके जाएं कि इस बीमारी में ये ये होता है, आपके फेफड़ों में चला जाए तो फेफड़े जाम हो जाते हैं, ब्रेन में गया तो ब्रेन उड़ जाता है, नाक से जाए तो फंगस हो सकता है।
हम्म।
Educate yourself, protect yourself, keep your health good, अपने हेल्थ अच्छा खाना पीना रखें और वर्जिश करना, योगा करना, एक्सरसाइज करना, I think ये हमारे रूटीन का एक हिस्सा बन जाना चाहिए।
जी। हम्म।
जो आ, हमारे ही देश में योगा का आ, वो हुआ, आ, सबसे ज़्यादा इसको वैल्यू किया गया और हम ही भूल गए हैं उसको, तो वो बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म। हम्म।
और आ, अगर वो अर्ली स्टेज में पता चलते ही कैसे प्रेजेंट करता है मरीज़ को जो कोविड हुआ हो और साथ में डायबिटीज़ की ट्रीटमेंट ले रहा है, उसको आंख में जलन, आंख में लाली, सिर में दर्द, आंखों में दिखना कम होना, आसपास आंखों के सोजिश हो जाना, काले रंग के धब्बे पड़ना, तालू का गलना, चक्कर आना, ये सारी चीज़ें आपको इशारा, बुखार होना बार बार, तो इमीडिएटली जितना जल्दी हो सके डॉक्टर से मिलें और बिल्कुल निवारण करें अपनी सारी उनका जो जो उनको प्रॉब्लम्स हो रही है सारा कुछ पूछें।
जी। हम्म। जी। हम्म।
हर मरीज़ का राइट है कि डॉक्टर के पास जाके वो इस बीमारी के बारे में पूछ सकता है और अपने डर को निकाल सकता है, पर डरे नहीं।
जी। हम्म।
ऐसी ये बीमारी नहीं है कि हवा में चल रही है, एक से दूसरे को इन्फेक्ट नहीं करती, बिल्कुल भी नहीं करती।
हम्म।
अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो कोविड या ना कोविड, म्यूकर बहुत ज़्यादा बीमार लोगों को पहले भी होता था, अभी भी होता है।
हम्म।
हाँ, डेफिनेटली कोविड के आने से इसकी स्पीड बढ़ गई, पर ऐसा डर पालने की ज़रूरत नहीं है।
जी। हम्म।
आप एजुकेट करें, ज़रा भी आपके परिवार में कोई बीमार लगता है कुछ है, इमीडिएटली डॉक्टर, इसमें डिले ना करें, क्योंकि बाई चांस अगर हो रहा है और स्टेज वन पे है तो बड़े आराम से कंट्रोल किया जा सकता है, स्टेज टू पे बहुत आराम से कंट्रोल किया जा सकता है, स्टेज थ्री में आपको शरीर का एक अंग हो सकता है हमें सेक्रीफाइस करना पड़े, आंख या तालू, और फोर हैं जो वो बचाने थोड़े मुश्किल होते हैं।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म। जी।
कितना भी कोशिश कर लो, ब्रेन में जब चला जाए तो चांसेस ऑफ सर्वाइवल थर्टी परसेंट रह जाता है।
हम्म।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने तमाम बेहतरीन जानकारी दी।
तो उम्मीद है, आ, मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे देश की जनता, सिटीजन्स इसके इस बार इस बीमारी के बाद अपनी हेल्थ को बहुत सीरियसली लेंगे। डरना किसी भी चीज़ का इलाज नहीं है, उसके बारे में जानकारी लेना और सही तरीके से जीवन को जीना ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
तो डर तो डर का तो कोई मतलब ही नहीं है।
जी।
आने वाली दुनिया ना जाने कितने नए इन्फेक्शंस को लेके आएगी, तो अगर हम डर गए तो फिर हम तो जीना बंद कर देंगे।
हम्म। जी।
आपको जानना है, हेल्थ मेंटेन रखनी है, नॉर्मल हेल्दी रहने के लिए prevention of disease is more important than you know getting terrified of disease.
hmm.
बीमारी से डरने से ज़्यादा है उसको हैंडल करना।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। तो बीमारी से डरने से बेहतर है कि उसके बारे में आप जानें। Dr.Madhuri Mehta हमारे साथ थीं और इन्होंने इतनी खूबसूरती से तमाम बातें बताई हैं। जाहिर तौर पर जो हमारे साथी या दो, जो दर्शक कहीं ना कहीं घबराए हुए थे, डरे हुए थे, आ, उन्हें ज़रूर एक नया हौसला मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दर्शकों का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।